Subject science, class first, chapter 17, be safe. Part one में हमने देखा कि कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि जिसके साथ हमें नहीं खेलना चाहिए, क्योंकि वो चीज़ से हमें नुकसान पहुंच सकता है अगर वो चीज़ के साथ हम खेलेंगे तो। हम इस पार्ट में भी वही देखने वाले हैं कि हमें अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए हमें क्या नहीं करना चाहिए। Do not try to reach a high shelf by climbing on a stool और चेयर। स्टूल और चेयर के ऊपर चढ़कर आप लोगों को हाई सेल्फ यानी छेक ऊंचे सेल्फ तक क्लाइंबिंग यानी चढ़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। जरा सोचिए, आप लोग ऐसे ही ऊंचे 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 हाई सेल्फ तक चढ़ते जाओगे तो फिर क्या होगा? यू मे फॉल. फॉल यानी गिरना, आप लोग गिर भी सकते हो। You may also fall while trying to climb a fence और गेट। फेंस के ऊपर या तो गेट के ऊपर भी चढ़ने की ट्राई यानी कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप लोग वहाँ से भी गिर सकते हो। इसलिए हमें फेंस या गेट के ऊपर हमें चढ़ने की ट्राई यानी कोशिश नहीं करनी चाहिए। While playing make sure you are not near a road. जब आप खेलते हो तब आप लोग श्योर करें कि आप लोग नियर अ रोड यानी रोड के पास तो नहीं है। You may get hurt if you play near roads. Hurt यानी नुकसान, चोट भी लग सकती है, आप लोगों को चोट भी लग सकती है अगर आप लोग प्ले नियर रोड्स यानी सड़कों के पास खेलोगे तो आप लोगों को हर्ट यानी चोट लग सकती है। आप लोगों को रोड के पास इसलिए नहीं खेलना चाहिए क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि रोड के ऊपर कितने सारे व्हीकल्स आते जाते रहते हैं। अगर रोड के पास आप लोग खेलोगे तो आपका एक्सीडेंट भी हो सकता है, इसलिए आपको कभी भी रोड के पास नहीं खेलना चाहिए। Also do not play in the dark. Dark यानी अंधेरा।
अंधेरा जब हो जाए तब भी आप लोगों को प्ले यानी नहीं खेलना है। अंधेरे में भी आप लोगों को नहीं खेलना चाहिए। You may get hurt because we can not see well in the dark. तब भी आप लोगों को हर्ट यानी चोट पहुंच सकती है क्योंकि we can not see well in the dark. We can not see यानी हम अच्छी तरह से नहीं देख सकते हैं, इन द डार्क यानी अंधेरे में। हम अंधेरे में अच्छी तरह से नहीं देख सकते हैं, इसलिए हमें अंधेरे में भी नहीं खेलना चाहिए। Do not push others while getting on a bus. While getting on a bus यानी बस में चढ़ते समय। पुश अदर्स, अदर्स यानी दूसरों को, पुश यानी धक्का न दे। आप लोगों को बस में चढ़ते समय कभी भी दूसरों को पुश यानी धक्का नहीं देना चाहिए क्योंकि उन्हें चोट लग सकती है। Never lean out of the window of a car or bus. Lean out यानी बाहर झुकना। आप लोगों को कभी भी कार या बस की विंडो में से यानी उनकी खिड़की में से कभी भी नहीं झुकना है। Do not stick your arm or head out of the window. आप लोगों को विंडो यानी खिड़की में से आर्म और हेड, हेड यानी सिर को बाहर नहीं निकालना चाहिए। पिक्चर में भी देख सकते हो कि आर्म को बाहर निकाला है। तो आप लोगों को इस तरह कभी भी आर्म या तो हेड यानी आपके सिर को कभी भी विंडो में से बाहर नहीं निकालना चाहिए। It is fun to find out how things work. यह पता लगाना, फाइंड आउट यानी पता लगाना, फन यानी मज़ेदार है कि थिंग्स यानी चीज़ें जो है वो वर्क यानी काम कैसे करती है। यह पता लगाना मज़ेदार है कि थिंग्स यानी चीज़ें जो है वो वर्क यानी काम कैसे करती है। But you must not do some things. लेकिन आप लोगों को do not some things, कुछ चीज़ें नहीं करनी चाहिए। Do not stick your hand into a cooler or table fan. Your hand यानी आपके हाथ को कूलर या टेबल फैन में न रखें। You can get hurt. आप लोगों को हर्ट यानी चोट लग सकती है, इसलिए आप लोगों को कूलर या टेबल फैन में आपके हाथ को न रखें। Do not stick your finger into a plug point or touch an immersion rod. Do not stick your finger यानी आपकी फिंगर उंगली को प्लग पॉइंट में न चिपकाए। एंड इमर्सन रॉड यानी जिससे क्या होता है, पानी गर्म होता है, तो इमर्सन रॉड को आपको टच नहीं करना है। You may get a shock. आप लोगों को शॉक यानी झटका लग सकता है, इसलिए आप लोगों को आपकी फिंगर यानी उंगली जो होती है उसे प्लग पॉइंट में ना रखें एंड इमर्सन रॉड को टच नहीं करना है। आज का हम यहाँ तक रखते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम ट्रैफिक लाइट के बारे में जानेंगे।